कि थोई सब्सक्आ के अंदर को करते हैं एक बहित ही चीज जिसकी है筋 नाम अब ह actually कुछ लोह के नहीं किया है बिल्कुल डरना मत शार्ज के बारे में ऐसा सब लोग जानते है चार्ज के पास मास होता है क्या मतलब पार्टिकल के पास चार्ज होता है पर मास नहीं होता है ऐसा कुछ होता है क्या मास होता है और चार्ज नहीं होता ट्रिया है किया ए नौर्मल बात कर रहा हूँ आध्या अध्यक्राइ दॉनों एक हां अजकिनल ऐसे मसं अलग चाहरज अब़ों एक हा धिर दोनों अलग चीज अई यह तो पता है तुम्हें अच्छा जैसे ग्रेविटेशनल फर्टी थी थी ना जी ऐसे ही अपने पास में सेटEREक फोर्स होती है वह adli fully होती है के q1 q2 upon और स्वेस्वेर कितने तरह के चार्ज पड़े ? दो या तիन दो तरह के था तीन तरह केते एक Nicole भी तो था ह्याद करो एक और चीश स्यायद सुनी होगी या पड़ीट होगी कि charge invariant होता है charge कैसा होता है speed का उसके उपर कोई फरक नहीं पढ़ रहा होता पता है कि नहीं तुम्हें charge पे speed का there is no फरक परंतु क्या mass जो होता है mass speed पे dependent होता है mass क्या होता है m equals to m not under root 1 minus v square by c square सुने ते वाले formula कहीं सुने होंगे या किसी ने ऐसे ही style में बताया होंगे सुना तो होगा कुछ तो mass जो है वो क्या कर रहा है it is dependent on velocity पर velocity भी कैसी comparable to the speed of light ऐसे नहीं मैं 5 meter per second से भाग रहा हूँ मेरा mass vary करा दिया नहीं नहीं छोटे masses की मतलब अपन लोग छोटी velocities की बात नहीं कर रहा है we are talking about very large velocities जहां पर जाके mass रहा है वो change होता है ठीक है अच्छा बता क्या gravitational force always attractive हाँ या ना gravitational force is always attractive true or false सोच लो true होता है अच्छा क्या electromagnetic force is always attractive सोच के वो लेंगे पक्की बात है electromagnetic force is always attractive नहीं होती ना अच्छा क्या it can be repulsive as well मतलब positive positive जब होते थे तब क्या attractive होती थी रिपल्स होती थी negative negative में अच्छा positive negative तो क्या it depends से किस तरह के charges लिए गाए है और उसी के हिसाब से हमारी जो force है वो define होती थी मतलब क्या gravitational force और electromagnetic force दोनों में differences है यहाँ पर charge की dependency और यहाँ पर mass की dependency क्या दोनों बाते अलग अलग है एक तरफ charge दूसरी तरफ mass क्या mass और charge दो अलग बात है बोत हर two completely different concepts इसी लिए दोनों को अलग से पढ़ना भी पढ़ते है ठीक है अब अपन लोग तो सिर्फ charge की कहानी पढ़ते है ट्वेलत क्लास का मतलब क्या है recharge सबस्दर का मतलब ही क्या होते है पहले चैप्टर से लेकर आखरी चैप्टर तक और सिर्फ किस की कहानी है चार्ज की अब अपने चार्जेस है ट्रेस्ट की पात की तो क्या पढ़ली इलेक्ट्रोस्याटिक्स क्या पढ़ दी? Electro-Satics, अब Charges को Move करा देंगे, Charges को Move कराएंगे और Move भी कराएंगे विदा Constant Velocity, कैसे Move कराएंगे? Constant Velocity, याचा Accelerated होता है तो कहानी कुछ और चलती है, वो वाला पार्ट आगे, किसके अंदर? Magnetism में, पर अभी अपना Charge कैसे चलेगा? Constant Velocity, तो जब भी अपना Charge Constant Velocity से चलेगा, तो हम लोग कौन से चेप्टर की बात कर रहे हैं? Current Electricity, कौन से चेप्टर? Current Electricity, अब एक चीज़ इमेजन करना, बहुत छोटा सा imagination है, इमानलो इसको एनरजी की ज़रुरत थी, तो एनरजी लाने के लिए आजकर लोग वो एक ड्रिंक आता है Red Bull, य इंजेक्शन लगा दूँ, 50 Red Bull के, कितने Red Bull के? 50, मतलब ऐसा समझ ले कि मैं 5 सेकिंड के अंदर, इसके अंदर 50 Red Bull को ट्रांसफर कर रहा हूं, और वहीं इसको भी एनरजी चाहिए थी, ये 5 मिनट के अंदर आराम से एक Red Bull फीत है, कितनी Red Bull? 5 मिनट में एक, और ये क्या कर र ये नहीं पट रहा, मतलब की, ट्रांसफर ओफ एनरजी जो होती है, क्या चीज? ट्रांसफर ओफ एनरजी, और वो भी किसके रिस्पेक्ट में? टाइम के रिस्पेक्ट में, क्या that thing is something which is known to me, वो ही चीज क्या मुसे पढ़नी है, है ना, ट्रांसफर ओफ एनरजी किसके रि लगता है, तो बहुत तेज होता है, क्या? नहीं होता है, कभी लगा है, पैंसल सेल का जटका, कभी लगा भी नहीं होगा, क्योंकि फील ही नहीं होता है, इतना कम होता है, और यही कभी स्विच बोर्ड में आठ डाल के देख ले, पता लग जाएगा, बहुत सारा करेंट ज स्बब्त खतरनाक मोमेंट होता है है। Judagoda narth कभी ऐसी को कुरेंट लगा होगा सब को लगा होगा एकाथ बार ऐसे रहे इसे कई लया नार सर्दियों में तो ऑस्थल eh copy इपकड़ा रहे तुमने यह सब चीज़े की नहीं किया, बचपन में करते क्या थे तुम, कंगा ऐसे, यही सब करते थे न, बहुत ज़्यादे किया है, मतलब यह सब तुने है, कंगा रगड़ते थे, ऐसे उनको उठा लेते थे, कागज को तोड़ तोड़ के यूं लंबी सी लाइन बना लेत है, ऐसा कुछ किया था, तो all those things are what, यह सब चीज़े हैं, हम लोगों को चार्ज से पता लगती है, किसे बता लगती है, चार्ज, और इसी चार्ज की rate of flow, इसी चार्ज की rate of flow को नाम दिया गया, current, क्या नाम दिया गया, current, ठीक है, मतलब हम लोग बात कर रहे होंगे, dq by dt, rate of flow, rate of flow किसके respect में होता है, हमेशा, time के respect में, किसके respect में, time के respect में, this quantity is known as current, I, इसी quantity को क्या नाम दिया गया, current, समझ रहे हो, क्या यह instantaneous है, अरे, dq by dt is what, instantaneous, क्या होगा, instantaneous, और इसी को अगर average करा जाए, तो average value क्या होती है, जल्दी बता, I average, अरे, बोलो रहे, I average, क्या delta की हो अरे, जब वो delta बहुत छोटा होता है, तभी तो d बनता है, तो इस d को बढ़ा करेगा, तो क्या बनेगा, capital D या delta, delta, तो हमारे पास में क्या आजाएगा, या ऐसा बोल लू, charge flown, upon, क्या बच्चों, total time, अरे, आएगा ना, तो यहां से क्या आजाएगा, अपने आज, delta q upon, delta t, तो यह तो average value और दूसरी value क्या है, अपनी, instantaneous value, दो तरे की values, instantaneous और average, average हमेशा बड़ी या छोटी, average बड़ी या छोटी, बड़ी कैसे बोल रहा हूँ मैं, that the time interval is large, ऐसे बड़ी नहीं बोल रहा, कि instantaneous बड़ी या average बड़ी, I am talking about in terms of the time interval, यहां पर time interval बढ़ा या यहां पर क्या यहां time interval बड़ा, क्योंकि यहां time interval बड़ा है, इसलिए we talk about the average things, अगर मैं कोई ऐसा graph बनाऊं, जिसमें average और instantaneous की बात करूं, तो average values क्या हम लोग, secant से दिखाते थे, secant जानते हो, a line passing through two points, origin, अबे, किसी curve को दो point से काटने वाली line क्या कहलाती है, secant, एक point वाली, tangent, तो instantaneous value, तुमें कुछ यहाद ही नहीं है, instantaneous value हमेशा कहां से मिलती है, tangent से, कुछ यहाद आ रहे है, और average value कहां से मिलती है, secant से, कुछ समझ में आ भी रही है, थोड़ी बहुत बात, अब current की बात की गई, किसकी बात की गई, current, तो बताने इसकी unit क्या हो जाएगी, अरे unit बोलो, दिख गई क्या सबको, coulomb, पर, second, बोल सही है क्या, और इस हो SI unit में convert किया, तो क्या नाम दे दिया, ampere, क्या नाम दे दिया, ampere, basically तुम मानोगे नहीं, अपन लोग एक fundamental quantity पढ़ रहे है, unit dimension में पढ़ा है, electric current is a fundamental quantity, याद आ रहे है, this is a fundamental quantity जो आज हम लोग पढ़ना चालू कर रहे है, मास पढ़ते है, length पढ़ते है, time पढ़ते है, temperature पढ़ते है, current पढ़ते है, और mole पढ़ते है, याद ही नहीं होगी ये fundamental है, याद है, unit dimension में 7 fundamental बता ही थी, उसमें एक कौन सी नहीं पढ़ते चलो ये बता दो, candela तो unit थी, हाँ, वो, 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 luminous intensity, याद आ गया, अपनको luminous intensity से कोई लेना देना नहीं रहता, अपना लेना देना सिर्फ, उन वाली 6 quantities से है, जो अभी अभी आने नाम लिया, चीक है, तो current की unit क्या हो गई, कूलंब पर सेकेंड, ऐसा unit is also known as ampere, अभी चाप लेना अभी से कुरूप जा, अभी कुछ ऐसा चापने का नहीं है, सब ऐसी की ऐसी चीज़ें, चापते रहेना, एक बार में कुछ चीज़ें बताता, अच्छा बता, current इस a scalar और a vector, scalar और a vector, चलो देखते हैं, current को scalar बोल रहे हैं, लोग बाग, आओ, देखो, मान ले ये था 5 ampere, ये मान ले 2 ampere, तो बताने ये कित्ता होगा, क्या 3 ampere होगा, अरे पता है ना अपने को, current बह रहे है, क्या बह रहे है, क्या बह रहे तो यह आ गया 5 Ampere यह आ गया 2 Ampere तो यह किता है obviously 3 Ampere अच्छा मान ले कि यह ऐसा होता 2 Ampere 3 Ampere 5 Ampere बोल होता अरे ऐसा ही होता है current यह तो तुम्हें पता है 2, 3 का 5 आता है बोलाता है कि नहीं अच्छा अगर यह दोनो 90 degree पे हैं और मान ले यह वेक्टर होता तो आंसर क्या आता क्या 2 और 3 का तुम लोग net निकालते है resultant निकालना आता है under root of 2 square plus 3 square बोल क्या यह यह आंसर आता मतलब यह 5 की ज़गे क्या root 13 आना चाहिए था क्या यह तो 5 आ है क्या मैं यह से जोड रहा हूँ scalar की तर है क्या मैं यह से जोड रहा हूँ scalar की तर है पर क्या it has a direction direction है अरे ऐसा थोड़ी है 5 उल्टा बह गया 3 इदर से 2 इदर से तभी तो 5 इदर गया नहीं सोच पार है क्या पक्का सोच पार हो अच्छा मान ले यह 3 होता और यहां पर है न यह 2 ऐसे होता तो इदर कित्ता होता क्या यहां पर 1 होता तुम्हें समझ नहीं आ रहा क्या वही 3 इदर 2 इदर तो इदर कित्ता बचा यार एक ही तो बचा तो it has a direction or not it has a direction पर क्या इसके जोडने घटाने का काम हम scalar रूप में कर रहा है scalar रूप में जोड घटा रहा है तो ना तो scalar है और ना ही है यह direction है पर क्या vector laws लगा रहा हूँ अरे under root of a square plus b square किया क्या नहीं किया ना 2 और 3 5 कर रहा हूँ बोल कर रहा हूँ के नहीं under root a square plus b square नहीं किया मतलब कि it is not following the vector laws जोड रहा हूँ scalar की तरह पर क्या direction है मतलब पूरी तरह से scalar भी नहीं है इसी लिए special type की quantity है जिसका नाम होता है tensor quantity क्या नाम होता है tensor quantities ठीक है अगर आपको 4 option में दिखे और option में tensor ना हो तो scalar option में अगर tensor ना हो then current is a scalar quantity अगर tensor लिखा हुआ मिले तो कैसी quantity है tensor ही समझ गए पर vector बिलकुल भी नहीं है इस बात का खास जियान रखना है it is not a vector in any sense सिर्फ क्या है direction सिर्फ क्या चीज है direction क्या इत्ती बाते समझ सकते हो current is a tensor quantity it has a direction it has a magnitude but it does not follow vector laws it does not follow any vector laws उसका इत्ती सी बाते समझ में आती है चल लिख ले चल्दी से current क्या होता है current के लिए सब लोग लिख रहेंगे rate of flow of charge rate of flow of charge is called current rate of flow of charge is called current rate of flow of charge is called current टीक है और उसके आद में यह लिख ले आई इकोल सुट डी क्यूब आई डी टी यह कैसा है instantaneous यह उसके आद में average लिख लेंगे instantaneous current average current unit लिख लेंगे coulomb per second या फिर ampere unit is coulomb per second और ampere unit आपको बता दी गई है ampere कैसी unit है SI unit है ना bracket में SI जरूर लिख लेना SI unit है ampere तुमारे सारे misconception जो है वो दीरे दीरे इस वाले चैप्टर में दूर हो जाएंगे ठीक है और एक electrical engineer होने के कारण मेरा यह धरम है और मेरा यह फर्ज है कि यह chapter जो है इस chapter के साथ पूरा पूरा जो है ना क्या बोलता हूं उसको PhD करवाई जाए तरीके से साला कोई सवाल ही ना अटके करेंट का कहीं से भी दिख जाए कोई भी दुनिया का सवाल पर करेंट का सवाल अपने से नहीं अटकेगा समझ गए आराम आराम से दीरे दीरे सारे सवाल सौल करते हुए चलएं बՁस डरनामत को जहां डरना चलो है नहींवान पे सारा मामला करेंट में यह होता है कॉरां जड़न में भापेषए सोचते जीवन जो है वो क्या हो जाता है करता है Change来 सब्सक्राइप लिए थे सब्सक्रामं पर तुम्हें बशिया रखना है कि टैंसर नहीं आये तो लगा सकते हो डर तो नहीं लगेगा बहुत पढ़िया तो जल्दी से एक सवाल कर दे मारे लिए आजा मान ले अच्छा बताना जरा है किसका function है किसका function है जल्दी बोल का time का तो आपने को एक equation दी q equals to t square plus 40 plus 5 क्या equation दी q equals to t square plus 40 plus 5 और इसमें question दिया गया find i at t equals to 3 seconds और दूसरा दिया गया find i average from 0 to 2 seconds और देखते हैं कितने लोग इससे answer निकाल पाते हैं तुम ऐसे सवाल कर चुके हो kinematics में याद है kinematics पढ़ी थी तब तुमने average velocities निकाली थी चलो जल्दी से करके दिखा दो पहले का 10 बोल रहे हैं लोग हाँ अगला अगला भी निकालो क्या गया क्या है answer जल्दी बता हो पहले का 10 बोल रहे हैं कितने लोग 10 बोलते हैं अचा बाकी लोगों से नहीं हुआ कोई बात नहीं और बाकी लोग क्या बोलते हैं कुछ भी नहीं बोलते है जिनका आया है उनका answer 10 आया है बाकियों का answer नहीं आया है इसा कुछ चलो देखना चाहिए एवरेज वैल्यू भी बता दो कि एवरेज कितने आ रही है साइव बोल रहे हैं चलिए चेक करें पहला पार्ट क्या करना था बोलो जल्दी से at 3 seconds मतलब 3 seconds पर क्या होगा या 3 seconds तक क्या होगा 3 seconds पर क्या होगा मतलब मैंने क्या लेखा i equals to dq by dt जरा बता ना dq by dt कितना आ गया direct लिख दूं डर होगे तो नहीं t square का बोल 2t plus 4 क्या 5 का 0 5 का 0 मज़ा आ गया 2t plus 4 आ गया वैल्यू क्या डालनी थी equals to 3 कितना गया 2 into 3 plus 4 answer बोलो 10 ampere अरे कोई समस्चा है क्या पहला पार्ट शायद सब लोगोंने कर लिया होगा जिन्होंने नहीं किया शायद उनको पता लग गया होगा कैसे करना है कोई समस्चा है तो नहीं चलिए दूसरा पार्ट दूसरे पार्ट में हम लोगों से क्या बोला जल्दी से बताओ दूसरे पार्ट में हमें बोला average निकालने को क्या निकालने को अब देख average जब निकालने को बोला तो average क्या होता है delta q upon delta t क्या किसी ने फंदा लगा है delta q upon delta t delta q upon delta t का मतलब है कि मेरे को पहले charge निकालना है 2 second पे फिर charge निकालना है 0 second पे और divide क्या कर देना है 2 से, तुम्हें समझ नहीं आया कितना आया, very good कुछ लोगों ने सही किया, मुझे क्या करना था i average, i average मैं यहाँ पर क्या लिख रहा हूँ, सब ध्यान से देखेंगे मुझे लिखना था q at 2 seconds minus q at 0 seconds divided by t2 minus t1 t2 का मतलब वही है, 2 seconds t1 का मतलब है 0 second, कोई दिक्कत तो नहीं इस formula के लिए अब क्या मेरे को 2 second पर charge और एक second पर charge निकालना है क्या dq by dt करना है क्या जिनका 5 आया साइड dq by dt कर दिया क्यों बोल दे सच्चा ही जिन्होंने 5 पांच निकाल रहा है उन्होंने dq by dt कर दिया जबकि यहाँ पर direct q की value में कितने second डालने थे 2 second, अगली बार कितने डालने थे 0 second, चल निकालते है q at equals to 2 seconds कितना रहे बता दे 2 डालो 4 plus 8 plus 5 कितना है यह 17 कूलम, बोल सही है क्या अच्छा q at equals to 0 seconds जल्दी से बोल दे क्या 0 0 5 दिख गया सबको अभे 0 0 5 दिख गया क्या average निकाल ले i average equals to कितना लिखू 17 minus 5 upon 2 minus 0 any problem जड़ा बताना answer 12 upon 2 6 amp average current कौन सा current निकाला average please ध्यान रखें this is the average thing average अलग instantaneous अलग ककडी की डकारे आरी है तुमारी मैस में मिलता है क्या सलाद वलाद क्या मिलता है खीरा अरे ऐसे सवाल तो कर लोगे ना यार अच्छा अब इसी में एक और चीज बता इसी में अगर हम लोगों से बात की जाए सुनना मेरी बात अरे आपस में बात नहीं मेरी बात सुन इसी में अच्छा जरूरी है क्या अपने को हमेशा क्यों ऐसा function of time मिले अच्छा और क्या मिल सकता है अबे i as a function of time भी तो मिल सकता है नहीं मिल सकता अच्छा देख question देख क्या दिया था i equals to t square कुछ और लेता हूँ 4t square plus 8t plus 4 4t square plus 8t plus 4 यह दिया हुआ था अपने को और इस बार पता है क्या बोला find the charge flown find the charge flown in 5 seconds क्या लिखूँआ लिख लो सवाल 5 seconds में charge आता है तुम लोगों को सब याद है क्या करना होता है बहुत बड़ी है integrate करो जल्दी से hint दे रहा हूँ देख मैं यह हो गया hint खतम कर लो गलत मत करना है यार यह यह बगवान इससे solve कर रहे हो गया इससे solve तुड़ी करना था यार यह तो ऐसे ही देख के कर देता है अच्छा यह अच्छा यह अच्छा यह अच्छा यह हो गया 48 48 किते लोगों का आ गया 48 एक दो तीन चार पाँच पाँच ओके पाँच कही आया अच्छ देख यार मुझी को बदाना पड़ेगा चलो आई बराबर डी क्यू अच्छ नहीं मिला गया अच्छा आई को लिखे ऐसा ही यहाँ पर क्या लिखना है आई लिखना है क्या लिखा मैंने 40 स्क्वेर प्लस 80 प्लस 4 अच्छ तूने कभी ऐसा सुना है कि यह डी टी उपर उचल जाता है ऐसा सुना है अच्छ डी टी इधर उच्छ देखा आ जाएगा 40 स्क्वेर प्लस 80 प्लस 4 डी टी इक्वेल्स तू क्या बच्छ नो डी क्यू और बता अगर मैं यहां पर साप लगा दू क्या लगा दू साप लगा दू तो क्या यह पूरा का पूरा d t से क्या इंटीग्रेट किया जा सकता है विथ रिस्पेक्ट डी टी का और d q का क्या 0 टाइम से चर्श शुरू कर रहा हूं तो 0 to क्यो अच्छा यहां कहां तक निकालने हुझे 5 सेकेंड तक, मतलब 0, 2, 5 एनी प्रॉब्लम चलो, अब अगर इंटीग्रेट ही करना नहीं आता तो तो फिर दिक्कत ही दिक्कत है अच्छा बोल इंटीग्रेशन, 4T स्वेर क्या 4 बाहर T का क्या होगा T की पार 2 प्लस 1 अपॉन 2 प्लस 1, आता है के नहीं X की पार N का इंटीग्रल याद है X की पार N प्लस 1 अपॉन वही तो करना है, बताना ज़रा क्या आ जाएगा 4T क्यूब बाई 3 प्लस 8T स्क्वेर बाई 2, प्लस 4T, याद है के नहीं किसी को कुछ हयाद ही नहीं आया और कहां से कहां तक करना था 0 to 5 शायद कुछ लोगों ने 4 के बाद में T नहीं लगाया लगाया था क्या अच्छा, ओके, और ये किस के बराबर है Q के बराबर, क्या मेरे को चार्ज फ्लोन निकालना था अवे तो 4 जी तो आ रहा है integral dq क्या होगा, Q पता है तुम्हे, अच्छा चलो, आगे बड़े, आगे बड़े तो क्या गया 4 dq, 5 value डालो 4 into 5 का Q, क्या 125 upon 3 प्लस 8, अच्छा, इसको तो काटी देता हूँ 2 से कित्ती बार, 4 बार 4 से काटा तो कित्ता आ गया है 4 into 25 बोल सही है क्या प्लस 4 into 5 क्या minus 0 minus 0 भी तो लिखुआ समझा रहा है क्यों upper limit minus lower limit डाली तो ये भी 0, ये भी 0 और ये भी 0, सब लोग देख पा रहे है बहुत अच्छे, values तो डाली नहीं आप तो answer आएगा सीधे विश्वास कर सकता हूँ कित्ते लोगों का आ रहे 860 by 3, चलो विश्वास कर लेता हूँ कितना आ गया 860 upon कूलम या एंपियर is equal to charge flown कितनी देर में 5 सेकंड 5 सेकंड में इतना चार्ट जाएगा ये current variable था गया time के साथ variable था ना अरे 0 पे अलग, 1 पे अलग, 2 पे अलग तो जब भी current ऐसा variable वगरा होगा तो क्या मेरे को integrate करना है समझ गया है जब भी charge variable होगा तो क्या मेरे को differentiate करना है किसके respect में हैं चीज़े time के respect में समझ भा रहे हैं प्लीज ध्यान रखें constant होना और variable होना दोनों अलग बाड़ा है अपन इसे generally पता है यह जो अपन ने लिखा है न i equals to dq by dt इसको अपन कई बार generally सीधे बोल देता है q equals to i t तुमने शायद बच्पन में यह वाला formula पढ़ा भी होगा q equals to i t पढ़ा था यह वाला formula है reality में तो बड़े हो के क्या हो गया वो dq by dt पर असली formula क्या था q equals to यह कौन से current के लिए constant कौन से current कहा है constant क्या यह जो दोनों चीज़े है these are all for variable currents variable कैसे time के respect में किस के respect में time के respect में तो please याद रखें अचा इलेक्ट्रो सेटिक्स में अपनने एक बहुत नॉर्मल सा q equals to any याद है q equals to plus minus any यह वाला formula भी हम लोग पढ़ चुके है शायद इससे सब लोग relate कर पाते है कैसे e का मतलब क्या होता है charge on the electron और n क्या होता है कितने number of electron present है तो total charge क्या होगा मैं कहूँ यह जो bench यहां रखी है इसके उपर एक avagadro number of electron present है तो कितना charge होगा क्या 6.023 x 10 क्या 23 multiplied by e होगा के नहीं यही तो बात है q equals to any सही है के नहीं अच्छा एक neutral conductor पे कितना charge होता है क्या हो गया अच्छा क्या neutral का मतलब यह होता है क्या electron proton दोनों ही नहीं है बराबर है है ना neutral does not mean that it does not contain any electron और proton इसका क्या मतलब है बराबर है क्या मतलब है बराबर electron और बराबर proton एक चीज़ और जल्दी से बता दो negatively charged conductor का क्या मतलब है क्या it has an excess of electron positively charged एक्सेस ओफ प्रोटॉं इलेक्ट्रॉं डेफिसिट क्या बोलूँगा electron deficit excess of proton नहीं बोलेंगे क्यूंकि जो भी transfer हम लोग पढ़ते है वो किसका transfer पढ़ते है electron का चोटी चोटी बाता है जो आपको याद होनी चाहिए अच्छा बता कोई conductor अगर negatively charged है तो उसका mass जादा होगा या फिर एक positively charged conductor का mass जादा होगा सोच के बोलो सोच के बोलो क्यों क्योंकि electron जा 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 है अब एलेक्ट्रॉं का mass भी तो होता है तो negatively charged conductor का mass क्या होगा बहुत normal सा सवाल पूछा जाता है कौन से exams में ये भी बता दूँ VIT सब देते हैं बिच्पिलानी सब देते हैं दोनों में पूछा जाता है और एक बार नहीं तीन बार पूछा जा चुक है ये और सुन ले ठीक और ये लगता बहुत आसान है पर ये ही वाला सवाल जब KVPY के इंटर्वी में पूछा जाता है तो हम चार बार सोचने लगता है कि इतना आसान सवाल कैसे पूछ सकता है समझ रहे हो तो वहाँ भी पूछा गया है ऐसा नहीं है वहाँ पर भी पूछा गया है सब देंगे नहीं इस साल के भी पीवाई अरे दे ले ना दे तो ले ना देने में क्या जा रहा है तैयारी तो तुम करी रहे हो बस तो ऐसे क्या मूँ बना के क्यों बटे हो अरे वो ही नवंबर में होगा फॉर्म वों आएंगे बढ़ दे ना समझ भी रहे हो क्या गुछ जो बाते बता ही जा रही है क्या तुम्हें कुछ समझ में आ रही है अच चल तो इसी बात पे सब लोग अब एडिंग इस पे और सवाल करा हूँ कै डी क्यूब आई डी टी और इंटीग्रल आई डी टी पे नहीं कराने ना चल तो एडिंग डालेंगे सब लोग कहानी करेंट की सब लोग एडिंग डालो कहानी करेंट की करेंट हमारे जीवन में कैसे आया क्या हुआ कहानी करेंट की आओ कहानी करेंट की अच्छे जल्दी से एक चीज याद करो पढ़ भी चुका हैं कुछ लोग और जो लोग नहीं पढ़े वो लोग सिर्फ देख लें मैं दुबारा सिर्फ चीजों को समझा रहा हूँ इसलिए डरना नहीं है मान लो अपने पास में एक कंड़क्टर है क्या चीज है अच्या यह जो मैं है इसके उपर अगर मैं एसे एक अर। लगाता था फ़ील तो जल्दी बता अंदर अग तक येच्छे पील्द है जीरो कंड़कटर की अंदर इलेक्ट्रों भी होते हैं और दोनों होते हैं अच्छा क्या सारे बाउंडेट होते हैं अरे फ्री होते हैं अरे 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 चीज बता जो पॉजिटिव ली चांज आयंस मौजूद है यह मालने जो प्रोटॉंस है उनके उपर फोर्स किदर लगती है इंदा डिरेक्शन ओफ पॉजिटिव चार्जेस पर फोर्स लगती है इंदा डिरेक्शन ओफ इलेक्ट्रिक फील्ड क्या इत्ती सी बात मैं याद रख सकता हूं रियालिटी है तो पॉजिटिव के ऊपर फोर्स लगी आगे असा क्यूंकि कुछ नेगेटिव चार्जेस भी मौजूद थे तो उन गार्टिव चार्जेस एक्यूमूलेट हो गए यहां बोलोंगे के नहीं और यहां अमेरी बात समझ में आती है और इसी लिए क्या हुआ एक नई एक इंडिacious electric field आई Canon एक इंडिश इलेक्टरिक फील्ड अगई due to the accumulation of duda यृसर्जेस due to the accumulation of charges, इस तरफ positive और इस तरफ negative, जिसकी direction हमारी external electric field के opposite थी, जिसकी direction क्या थी, external electric field के opposite, external की direction क्या बच्चों ये है, इसको क्या नाम दे दिया, E external, और induced जो आई उसकी direction क्या है, opposite, E external, E induced, ठीक है, और ये accumulation तब तक चलता है, जब तक external electric field और induced electric field बराबर नहीं हो जाता है, और सोच के देख, जहां दोनों बराबर वहाँ net electric field, electric field है एक vector quantity होती है, कैसी quantity, वेक्टर, त तो क्या it has a direction, अब मैं बोलूँ इधर 5 और इधर भी 5 net, किते हैं, इधर भी 5, इधर भी 5 net, 10, जानते हो न, इधर भी 5, इधर भी 5 net, अरे 5 root 2 यार, ऐसे क्या हर बार 5 या 10 ही होगा क्या, क्या maximum is 10, minimum is 0, ये तो सोच पाते हो, minimum क्या दोनों opposite, maximum क्या, दोनों साथ, क्या मेरी बाते समझ में आती हैं, अच्छा देख वो ही वाली चीज़, तो external इधर, induced इधर, external इधर और induced, ये दोनों क्या हो जाती है, एक point पे बराबर हो जाती है, ठीक है, वही, external तो वो की वो रही, पर induced क्या हो रही है, बढ़ती जा रही है, क्या charges का accumulation होता जा रही है, तो induced electric field is increasing, decreasing, external is, decreasing नहीं, decrease थोड़ी हो रही है, अरे, external तो लगा दी, तो वो तो constant है, पर induced electric fields वो बढ़ रही है, और एक time ऐसा आता है, जब induced और external, बराबर, जैसे ही दोनों बराबर होंगी, वैसे ही net क्या होगा, ये conductor की खास बात, ये conductor की खास बात, क्ये conductor के अंदर net electric field क्या होती है, जीरो, क्या उसमें, reality में, electric field अलग अलग तो होती है, पर उसका net क्या आता है, जीरो, ठीक है, conductor से कोई electric field line पास करती है, क्या, conductor के through, क्या हम कह सकते हैं, क्या हम कह सकते हैं, क्यों नहीं करेगी, सुन लें, क्योंकि net electric field inside क्या है, जिस चीज के अंदर electric field ही नहीं है, उसमें से electric field line पास करेगी, क्या, नहीं करेगी, क्या बहुत normal सी बात, समझ में आती है, ठीक है, बस इतना ही ग्यान होना चीए, electric field का इस वाले chapter में, ज्यादा ग्यान किया अपने को ज़र्वत, नहीं, दूसरी बात, positive charges पे force किदर लगती है, in the direction of electric field, in the direction of negative way, opposite to the direction of electric field, क्या, इत्ती सी बाते में हमेशा याद रख सकता हूँ, ठीक है, minus q charge, मान ले, minus q है, यह electric field, force किदर, या मेरी तरफ, यह minus q, electric field इदर, force किदर, electric field इदर, force किदर, force किदर, force किदर, या इदर, अच्छा, plus q, electric field इदर, electric field इदर, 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 minus q, electric field ऐसे, समझ में आती है बात, लगा सकते हो न, force, डर होगे तो नहीं, और force की value क्या होती है, qe, force की value क्या होती है, q times e, where q is the charge, e is the, electric field किदर, इत्ती सी बाते याद रख सकते हो, बहुत बढ़ी यम्मा जा आगे, अब सुन, यह जो conductor था नहे, isolated था, कैसा था, isolated conductor, इगात करना, जिन लोगों ने पढ़ा हुए, उनको मैंने यह वाली बात बताई दी, किसमें होती है, isolated conductor में, अब मैंने क्या किया, इस conductor को तारों से जोड़ दिया, किस से जोड़ दिया, तारों से जोड़ दिया, तारे मतलब stars की बात नहीं कर रहा, wire, wire, अब समझ गया ना, इस प्रकार से पकड़ा और तारों से जोड़ दिया, ठीक है, अब बता, charges accumulate होंगे क्या, accumulation तो होगा, पर क्योंकि उसे एक रास्ता मिल गया है जाने का, तो वो इस रस्ते से निकल जाए, वो इस रस्ते से निकल जाए, इस बैटरी, यह क्या है, बैटरी है, बैटरी की working तुम लोगों को पूरी-पूरी पता लगेगी, डरना मत, ठीक है, अभी बस देख लो, इस चीज में क्या होता है, पहले ही बता दूँ, यह कहानी है, एक standard कहानी है, ठीक है, जैसी मैं तुम लोगों को सुना रहा हूँ, वैसी की वैसी सुन लो, इसमें सार कहानी, इसलिए आपने को डरना नहीं है, अब सुन, इस conductor के अंदर जो charge था, सुनना मेरी बात, पहली बात, अगर मैं कहूं के current flow की direction यह है, electron कहां जा रहा था, पीछे जा रहा था, तुम लोग जानते हैं वाली बात, अरे वायर बहुत बढ़ी है, मतलब तुम्हें पता है बहुत बढ़ी हमाजा आ गया, उस चीज़ पर टाइम ही खराब नहीं होगा, बहुत अच्छा, अगर मैं कहूं के current इदर बह रहा है, तो electron हमेशा कहा जाता है, current की direction के opposite, तो basically हम लोग जो direction ले रहे होता है, वो positron की direction ले रहे होता है, मतलब मैं अगर electron भी बोल रहा हूँ तो समझ जाना मैं positron बोल रहा हूँ, क्या बोल रहा हूँ है, positron, मतलब हम basically किस की direction के साथ खेलेंगे, positron की ना की electron की, बही, electron तो असलियत में पीछे भाग रहा है, this is where the electron is going, तुम भी जानते हो, है कि नहीं, पर current के flow की direction क्या है, ये, है न यार, है न, चलो बहुत अच्छ मान ले, इसका potential था V, इसका potential क्या था, तो हम लोग क्या बोलता है, एक end होता है, higher potential पे, एक end होता है, lower potential, एक तरफ माना V, और दूसरी तरफ माना 0, बड़ा रंडना मतलब, higher potential, छोटर रंडना मतलब, lower potential, क्या मेरी बात समझ पाय रहा है, और ये चीज़ तो मैं पढ़ to lower potential, बोल पड़ी है के नहीं, मतलब this has a electric field applied, बोलो है ना यार, इसके पास में एक electric field है, जो apply कर दी गई है, बोलो है, और उस electric field से जो charges accumulate हुए, क्या उनको भी एक रस्ता मिल गए, इस wire के थूरू क्या उनको रस्ता मिल गए, इस wire के थूरू उनको रस्ता मिल गए, इस wire के अशले थे, क्या इस बार accumulation हुआ, यहां पर accumulation इस बार नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ accumulation क्या तुम जानते हो, रास्ता मिल गया, क्या मिल गया उनको, रास्ता मिल गया है, और अपना ब अपना conductor है वो आप isolated नहीं रहा, छीख है, अपना conductor now is not isolated, अब सुन इसके अंदर जो electrons हो कुछ होती थी, potential energy क्या होती थी बटा जल्दी से बताओ, KQ by, यह potential energy होती थी, यह potential होता था, potential energy जो होती है बटा, charges के लिए जब हम लोग define करते हैं, Q1, Q2 upon R, बस सुन ले, अभी दिमाग नहीं लगाना है, सिर्फ सुनना है, क्या होती है, KQ1, Q2 upon R, यहाँ पर जब हम लोग उसको लिख रहे होते हैं, तो अगर, मतलब एक general definition दे potential energy की, तो हम लोग बोलता हैं कि potential और multiplied by क्या, charge, potential multiplied by charge, इस दी potential energy, क्योंकि potential होता है, KQ by R, उसमें charge multiply कर दे, तो आजाएगा अपने आज, potential energy, तो क्या बोल दूँ, Q into V, क्या बोल दिया, Q into V, तो यहाँ पर, मैं तिरको battery का जो role है, basically वो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ध्यान से सुनना, अच्छे से, बैटरी का काम है, energy देना, क्या काम है इसका, energy देना, और energy in the form of potential energy, इस end पे, इसके पास कित्ती potential energy है, अरे energy, क्या, Q into V, अभे इसका charge गया था, तो EV बोल ले, अरे क्या EV है इसके पास, पकका पका, इस end पे, अब होता क्या है, यहाँ से energy लेकर भागता है, energy लेकर क्या करता है, भागता है, और यहाँ पर आके energy क्या हो जाती है, दिख्या तिरगो यहां पर राके एनरजी क्या हो जाएगी अब जहाँ इसकी एनरजी जीरो हुई तो यह क्या इसमाले तार के अंदर से जाता है और ट्रेवल करता हुआ पहुँचता है किसके पास बैट्टरी के पास ठीक है अब यह जो अपना पॉजिट्रोन है न इट अस become a vikari क्या बन चुग है बिकारी भीग मांगता हुआ जाता है अल्ला के नाम पे दे दे रे बाबा और किसके पास जाता है बैटरी के पास समझ गए बैटरी एक बहुत महान व्यक्ति है बैटरी क्या है एक महान व्यक्ति जो हमेशा भीग देने को तैयार है ले मेरी तरफ से तू भी क्या याद करेगा अरे समझ रहे हो ना तो ये गया मरा हुआ इसके पास यहाँ पर तो एकदम चोड़ा होके खड़ा था आजा साला कौन बिट रहे तो EV energy लेके निकला दूसरे end पर आके क्या हुई जीरो जीरो होई नीचे आया लॉट के किसके पास बैटरी के पास बैटरी बोली ले बिटा तू भी क्यायाद करेगा ग्लूकोन डीपी और दुबारा से घूमो क्या मेरी बाद समझ रहे हो मतलब energy ले ले लेके जो motion हो रहा है positron का क्या उसी को मैंने current नाम दे रखा है अरे बैटरी का रोल समझ में आ रहा है कौन घूम रहा है असलियत में कौन घूम रहा था electron असलियत में कौन घूम रहा था मैंने क्या direction मान रहा है उसका उल्टा उसका तिरे को feel तो आ रही है कि हम लोग क्या चीज़ पढ़ रहा है बैटरी का रोल समझ में आ गया कर इस बारे में अपन बाद में और बाते करते हैं यह के लेक्ट्रो मोटे फोर्स पढ़ते हैं हम एमेफ के नाम से इसी chapter में आ गया आएगा तब अपन लोगों को उस चीज़ की जादा feel आएगी पर अभी तू यह समझ के यह चलाता क्या बनके share बनके यहाँ पहुचा तो क्या था अभे चुगा बिल्ली क्या चुगा बन चुगा था इस चुगे को share दुबारा किसने बनाया बैटरी ने वापस से कित्ती एनर्जी दे दी EV और जैसे EV एनर्जी दी दुबारा से आजा साल आप भागेंगे आप तो क्या मेरी बात समझभा रहे हो तो बैटरी का रोल जो है हमारे जीवन में वो बहुत important है velocity नहीं पहे potential है lower potential higher to lower it is not necessary के zero मानू हम क्या convention से एक तरफ higher एक तरफ lower मानता है higher को full कर देता है lower को zero कर देता है ठीक है feel आएगी इसकी दीरे-दीरे feel बनती है इसे directly feel नहीं आती चिंता नहीं करनी है अभी अभी battery बैटरी सब पढ़ेंगे बिलकुल बिना चिंता के अभी रुख जा higher potential से lower potential कौन बह रही थी हमारी electric field एकदम बड़ी आम लोगों को मजा आ रहा था ठीक है अब हुआ क्या ये जो electron थे ना ये electron जब अपनी जगे से move कर रहे थे तो एक चीज़ सोच इन electron का movement हमने क्या माना they were moving with a constant velocity they were moving with a constant velocity और अगर मैं room temperature पे किसी current नहीं आता जब तक हम उसे किसी external supply से जोड़ना थे भाई तुम्हें वैसे current जो ये नजर वजर नहीं आता पर अपनी टीवी चलाते हैं टीवी पुराने वाले आते थे नहों बड़े डबबे वाले टीवी तो उसमें पीछे एक पिक्चर ट्यूब रहती है क्या रहती है वो पिक्चर ट्यूब पता है बीम ऑफ एलेक्ट्रॉन स्वेक्ती है जिससे इमेज बन रही होती है इस नोन ऐसा कैथोड रे ट्यूब क्या बोलते हैं उसे कैथोड रे ट्यूब जिससे तुम लोग टीवी देखते थे पुराना आजकल यह सारी टेक्नलोजी इस बींग र मेरे यहां भी लगा हुआ ऐसा नहीं है ना मैं बस तुम्हें बात बता रहूँ आजकल तो नया टीवी चाहिए सबको जो दीवार पर टंगता हो कितने लोगों के पास है दीवार पर टंगने वाला बहुत स्टाइल मार रहो बटाया ना पहले LCD आया सबसे बेले क्या आता CRT पहले आता था CRT CRT के बाद क्या आया LCD LCD का फुल फॉर्म लिक्विड क्रिस्टल डिस्पले बिल्कुल सही जवाब याद है ना और अब LCD को भी किस ने रिप्लेस कर लिया LED अच्छा TFT बता है तुम्हें TFT क्या तोड़ो फोड़ो तोड़ो तोड़ो थिन फिल्म हाँ सही बोल रहे हैं TFT यही होता है थिन फिल्म ट्रांजिस्टर आप बिल्कुल सही है डरे नहीं तुने पढ़ा हो गया साले कहीं पर आ ना जाइड सी बात है पढ़ा था तब ही तो याद है हाँ चलो खेर टेकनोलोज झाल तोड़ी सिम्ष्शी बात हुरी थी इलेक्ट्रों के फ्लो की बात हु गए तो यही एलेक्ट्रण का फ्लो अम लोगों से इधर जाते हैं टकरा गया, इधर जाते हैं टकरा गया, यह इलेक्ट्रोन है निकला, ऐसे गया, ऐसे आया, ऐसे आया, वापस ऐसे आ गया, यह इलेक्ट्रोन का मोशन कहां से निकला था, ऐसे, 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 ऐसे और ऐसे, जहां से चला क्या वहीं पर आ गया, average velocity, आएग average speed, non-zero, क्या हो गया, अबे velocity क्या होती है, क्या displacement upon time, बोलना displacement, है के नहीं, अच्छा बोल average speed, distance upon time, क्या distance zero है, इसी लिए एक conductor में जो electron होते है, उसकी speed जो होती है, it is very very greater than the velocity, इसकी जो speed होती है, it is very very greater than the velocity, थोड़ा अपन लोग क्या ज़्यादा deep चले गए, मतलब, है न, olympiad level की बात करने लग गए, पर हाँ तेरे को पता होना चाहिए, समझ गया न, बिलकुल, बिलकुल, क्यों है, अब ये भी सुन, अब जब ये सवाल किया है, तो सुन ले, electric field थी क क्या वो 0 थी, तो इस, क्योंकि electric field ही कोई नहीं थी applied, तो net electric field inside a conductor is always, तो current मिलना चाहिए क्या, परी current कब मिलेगा, जब electron अपनी जगे से displacement दिखाएगा, मिलेगा न, तभी मिलेगा, यहाँ दिखाया क्या, क्यों, क्योंकि electric field ही क्या थी यार, क्या मेरी बात समझ गया, 100%, और उसके चारों तरफ क्या जोड़ दी, बैटरी, क्या जोड़ दी, बोला भी electric field 0 है क्या, नहीं या नहीं, चलो आओ देख, electron चला, मस्त हुआ, इदर गया, इदर गया, इदर गया, इदर गया, इदर गया, इदर गया, finally इदर गया, क्या तुम्हें initial और final position में displacement नजर आय और ये जो displacement था, अगर इदर electric field applied थी, तो इसी direction में आया, ये जो displacement था, ये उसी direction में आया, जिस direction में क्या applied थी, क्या बिटा, यहां से यहां पर जा रहा है, let's say this displacement is x, इस displacement को क्या बोला गया, x, अब बता, speed बड़ी है, velocity, अभी भी speed ही बड़ी है, तुम ध्यान से देखो, अभी भी क्या displacement थो छोटा सा ही है, इस छोटे से displacement के लिए average velocity is what, very small, again, क्या speed is very large, क्योंकि ये सारा काम is happening in a very short duration of time, है न, very short duration of time and that too again and again, होता रहता है, होता रहता है, होता रहता है, क्या मेरी बात समझ रहो, पर क्या तुम ने ये देखा क्या अपने charge particle में displacement आया, क्यों आय because this time electric field is not zero, क्या मेरी बात समझ रहे है, और displacement भी उसी direction में आया, जिस direction में electric field थी, नहीं समझ आ रहा, आ रहा है, उदर electric field लगा दे, उदर आ जाएगा, अपन मान के चल रहे, बैटरी का direction बदल दे, अरे बैटरी है न, लंबा डंडा इसको कर दे, छोटा डंडा इसको कर दे अपने आप हो जाएगा, अपना conventional flow मानना है, कौनसा flow, conventional flow, ठीक है, इसी लिए इदर ले रहे हैं, समझ गया, चलो, अब सुनिया आगे, लोगों ने कहा यार, speed define करना तो बहुत ज़्यादा मुश्किल टास्क है, मतलब असली में पता है, electron की जो speed होती है, 10 की पार 3, 10 की पार 4 की terms में जाती है, meter per second की बात कर रहा हूँ, तो उसको define करना हमारे लिए थोड़ा सा मुश्किल था, और क्योंकि ऐसा करने वाले बहुत सारे electrons होते हैं, इसी लिए हमने ऐसा मान लिया, कि जो electron हैं, यह सारे electron, these are moving with a constant velocity, these are all moving with a constant velocity, और उस velocity को नाम दिया गया, drift velocity, क्या नाम दिया गया उसे, drift velocity, ठीक है, and this drift velocity is taken to be constant, कैसी लिए जाती है, constant, और एक बात मान लिया जाती है, अपनी तरफ से, conventionally इस बात को मान लिया गया, कि ऐसा है, कि जो भी electrons है, they are all arranged just like soldiers, soldiers यानी सिपाई जानते हो ना, सिपाई कैसे line में चलते हैं, देखा है परेड में, देखा है ना, उसी तरह से पता है, अपने electrons भी यहां पे arranged, इस तरह से, ऐसा मान लिए, सिपाई टाइप्स हैं, कैसे जा रहे हैं यह, सिपाई टाइप्स, एकदम line में लगे हुए, और velocity कैसी, अच्छा बता, same velocity से जाएंगे तो एक दूसरे से टकराएंगे क्या, नहीं टकराएंगे, मानना पड़ा, क्या करना पड़ा, मानना पड़ा, जब भी अपन कोई theory देंगे ना, मतलब यह physics की खासियत है, अपन क्या करते हैं, पहले बहुत सारे results हैं उनको check कर लेते हैं, और प्लीज इस वाली theory से डरे नहीं, अभी देख बहुत आसान सा result आने वाले, यह उसके लिए एक बहुत लंबी सी एक वो बनाई गई है, जैसे बोलता है ना, रूप रेखा, क्या हम एक छोटे से result पर आपाएं, समझ रहे हैं मेरी बात, तो electrons are arranged like a soldiers, electrons are arranged like a supply and they are moving with a constant velocity, called as drift velocity, क्या बोलेंगे, drift velocity, drift क्यों बोलता है, क्योंकि इसके position में displacement में change आ गया, इसी को drift बोला गया, और velocity को क्या बोला गया, drift velocity, को ही समस्या, drift velocity को represent करेंगे अपन VD से, किस से represent करेंगे, VD से, अब हमने दुबारा एक conductor बनाया, देखना, final result की और बढ़ रहे हैं, अब हम लोग, दुबारा से हमने conductor बनाया, वायर से जोड़ा, और क्या बात की सुनें, V, V, 0, ठीक है, हमने अब कुछ चीज़ें डिफाइन कर दी, चले एक चीज़ बता, अगर कोई conductor है, तो electron तो होंगे ही, सही, बहुत सारे या बहुत कम, बहुत सारे, कितने electron हैं, और क्यूंकि बहुत सारे हैं, इसलिए हम लोगों ने क्या किया, average velocity मान ली, इसलिए हम लोगों ने क्या किया, average मान ली, बहुत सारी जिए करना पड़ता है, average ही लेना पड़ता है, इसलिए average मान ली गई, सोच के देख, अगर मैं एक gram किसी substance की बात करूँ, तो क्या एक gram के अंदर na number of electron होता है, अरे जानते हो ना, एक gram में कितने electron होता है, एक gram कुछ भी बोल ले, क्या बोल ले, चल कॉपर बोल ले, एक gram कॉपर, तो उसके अंदर electron कितने है, 6.023 x 10 की पावर, 23, तो क्या इतने तो हमेशा ही मौजूद है, अब ये इतने ही मान ले, आपस में टकरे टकरे मचाए जा र electron को, लगता तो होगा, electron को हमने नहीं देखा, electron microscope से भी electron नजर नहीं आता, कुछ लोग ऐसा सोचते हैं, कि electron microscope से electron दिखता होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, electron की beam भेगता है अपन चीज़ों के ऊपर, इसलिए उसका नाम electron microscope होता है, electron itself is a hypothetical concept, वो खुद कैसा concept है, अब सोच अप अपन ने उससे current भी बना रखा है, पूरी modern भी बना रखी और chemistry आलों की तो पूरी जिंदगी उस पर है, सोच के देखो, chemistry में अगर electron की जगे कोई और आ गया, तो जरा सोच क्या होगा, जिंदगी उलट उलट हो जाएगी भाई साब, इतनी बड़ी organic, periodic table की तो छोड़ी द velocity हमारे पास में आ गई, drift velocity क्या थी, average, और कैसी थी, कौन से, हमने इससे दुबारा से बनाया, और हमने इसलिए क्योंकि there were a very large number of electrons, we defined a term called n, n का मतलब था, number of charge carriers per unit volume, क्या मतलब था, n का number of charge carriers per unit volume, प्लीज ध्यान रखें, n is not just the number of charge carriers, it is charge carriers per unit volume, अब सोच, अपने है ना इनको, जो अपने लिये सारे, अपने इसमें दो positions consider कर लिए, एक ये position और ये position, ठीक है, इस position पर हमारे पास में मान ले ये, तीन electrons है, ठीक, इन तीनों की velocity बोल, क्या तीनों are moving with a velocity, VD, तो बता, DT time में कित्ता चल लेंगे, DT time में VD velocity से कित्ता चल लेंगे, क्या VD times DT, अरे यार, क्या this is your VD, और मैंने क्या DT time में कित्ता चल गए, VD times DT, अरे distance is speed into time, तो अगर मैं इस वाली displacement को बोलू, X, तो इस X की value क्या आ रही है, VD times DT, बोलो कोई दिक्कत है क्या, चलो, ये अपना displacement था इन, DT time, ठीक है, छोटे सा portion की बात कर रहा हूँ, और इसका cross section area जो था वो हमने ले लिया, A, A क्या है बच्चों, cross section area, क्या सब लोग जानते हैं cross section area, area perpendicular वाला, समझ गया है न, चलो, X, C value आ गई, VD, DT, cross section area आ गया, A, अब अगर आपको कोई ये बात पूछे, कि यहां से यहां तक आने में, कितना charge, travel किया, तो क्या तुम निकाल सकते हो, कैसे निकालेगा, क्या मेरे को DQ लिखना चाहिए, भई मुझे क्या लिखना चाहिए, उस DQ की value क्या होगी, जड़ा सोच, इसका volume किता है, अरे इस portion का volume निकाल सकता हूँ न, A into X, X की value, V, D, D, T, बोल है के नहीं, तो DQ अगर निकालना है, तो N क्या था, अच्छा, एक में इतना, तो दो में कितना, क्या unitary method लगाना आता है, वो ही लगा रहा हूँ ध्यान से देख, मैंने DQ लिखना है, क्या लिखना है, मतलब कितना charge इतने portion से अपना travel किया है, DQ की value, N, V, D, D, T, into A, बोलो सही है क्या, पहले जिए सोच के V, D, D, T, into A क्या लिखा हूँ है, volume, क्या लिखा हूँ है, volume, volume, volume कितने portion का है बच्चों, क्या इतने portion का, भई, X times area, क्या this is going to give me the volume of this portion, भई, इतना ही तो portion चाहिए या ज़्यादा चाहिए, DQ निकाल रहा हूँ न, तो क्या इतने portion से मतलब है, अब सुन मेरी बात, DQ आ गया, N, V, D, D, T, times A, अब अगर कोई बोले के charge की value क्या थी, क्या बोले कोई, charge की value क्या थी, तो क्या तुम इसके अंदर वो भी निकाल सकते हो, value of charge, amount of charge, क्या, this is the number of charge carriers, अभी जो तुम ने निकाला है, वो क्या निकाला है, number of charge carriers, जो की pass कर रहे हैं, अगर कोई बोले कितना charge pass किया, क्या multiply by E कर दूँ, नहीं सोच पा रहे हैं, भाई N क्या है, number of charge carriers upon volume, बोलो है के नहीं, अच्छा, volume से volume multiply हुआ, तो क्या आया मेरे पास, N, क्या number of charges आगया, कितना charge, एक के पास कितना था, E, इतने के पास कितना होगा, बोल होगा के नहीं, क्या this is the total charge which is crossing this surface, समझ नहीं आ रहा, पक्का समझ में आया, अच्छा, इस result के अंदर, ध्यान से देख, इस ही result को आगे बढ़ा रहा हूँ, क्या dt को नीचे ले जाओ, dt नीचे ले जाओ, क्या आगया मेरे पास, dq by dt is equals to N, E, A, V, D, बोलाया के नहीं, इसे क्या हो रहा है, नहीं गरेगी, फोड़ दे, हाँ, अपने आज में क्या आगया, dq by dt equals to N, E, A, V, D, और यह dq by dt तो कुछ सुना हुआ है, शानदार, तो अपने आज में क्या result आगया, i equals to N, E, A, V, D, current का result, किसी भी conductor में current flowing is given by what, i equals to N, E, A, V, D, where n is the number of charge carriers per unit volume, please ध्यान रखें, terminology में गडबड करते ही, शानदार मामला जो है, वो कतम हो जाते है, N is the number of charge carriers per unit volume, E is the charge on one carrier, अबे, एक carrier का charge ही है ना, पक्का, अगर मान ले, electron दे दूँ, तो क्या होगा, 1.6 to 10K और minus, 19, A is the area of cross section, VD is the drift velocity, क्या तेरे को कुछ समझ भी आ रहा है, तेरे को एक भी चीज समझ नहीं, क्यों ऐसा लग रहा है मुझे, थोड़ी लंबी कहानी है मैं खुछ जानता हूं, I know it's a long story, बट थोड़ी सी तेरे को comfortable लग रही होगी, जब ये formula निकल के आ गया, क्या बोल लगी के नहीं, लग रहा है ना के क्यों सुनाई गई थी, तेरे को feel दिन आने के लिए के देख कुछ drift velocity होती है, क्यों electron को energy की ज़रूरत होती है, क्यों battery लगाई जाती है, क्या तुम्हें कुछ कुछ बाते समझ में आई, 100% चाप लो बूरी, और अपनी भाषा में अगर कुछ लिख पाओ तो बहुत अच्छा, नहीं लिख पाओ तो मुझे बता देना, मैं end में लिखा दूँआ, चलो star बना के एक लाइन लिखो जल्दी से, लिखो कें करिक radical है, the velocity, the velocity expectations due to the presence of electric field, the velocity due to the presence of electric field, the velocity due to the presence of electric field is known as drift velocity, is known as drift velocity and is taken to be constant बैटरी चार्ज देता है के एनर्जी एनर्जी याद रख सकते हो ना मतब मैं लिखवा नहीं रहा है यह लाइन ऐसी तुमसे पूजरा था the velocity due to electric field is known as drift velocity and is taken to be constant ठीक है यहां से आपको drift velocity समझ आ गई होगी आ गई क्या अच्छा यह displacement किस direction में था जिस direction में electric field क्या यह सब बाते समझ में आई थी हमको चलो बहुत बढ़िया मज़ा आगे आगे देख आई बराबर एनिए वीडी में क्या है number of charge carriers per unit volume क्या just number of charge carriers यह number of charge carriers per unit volume पर unit volume प्लीज ज्यान रखें ठीक है इसके बाद में E क्या है charge on one carrier एक है area of cross section VD क्या है drift velocity चलो बहुत अच्छे आगे बढ़ता है देखो अब यह जो electric field अपन ने apply की थी ना यह किसके कारण आई थी बैटरी के कारण आई थी क्या किसके कारण थी अगर मैं तुमसे पूछूँ तो electric field की इसकी value क्या होगी इस E की value क्या होगी मान ले के जो conductor लिया ना अपन ने इस conductor की लेंथ मान ले L है कित्ती लेंथ है L लेंथ है वी पोटेंशियल है electric field शायद कुछ लोगों को याद होगी E equals to minus dv by dx जैसा कुछ पढ़ा था पढ़ा था ना तो यहाँ पर जब हम लोग E लिखते हैं तो E क्या लिख सकते हैं वी बैए L क्या लिख देते हैं आपन E की value वी बैएल देख अभी यह काम आएगी तब मैं तिरको बताऊंगा यहां पर लिखके छोड़ रहा हूं ठीक है अब एक और concept आया सुनें कि करेंट कैसा था कॉंसेंट करेंट कैसा था कॉंसेंट अगर मान ले मैं तुझे ऐसा कहूं कि ज्यान से सोचना इस concept को मैं बोलू हूं यहां पर है value of drift velocity vd1 और यहां पर है value of drift velocity vd2 विच वन इस ग्रेटर विच वन इस ग्रेटर ग्रेटर और एक्वल अरे दिख तो रहा है यार cross section से है न proportionality ऐसे मत सोच तू ऐसे सोच फवारा चला है फवारा पाइप कभी हाथ में लिया है पाइप भाद में लिया है पाइप से पानी आनी दिया है कभी पेड़ पादों में अच्छा उसके अंदर अगर मेरे को उसकी range बढ़ानी होती थी मैं क्या करता था क्या मैं उसके portion को कम कर देता था बेसिकली मैं कर क्या रहा हूं area ही तो कम कर रहा हूं velocity बढ़ती थी ना उ कुछी पानी को मैं एक तो चाहूं तो यहां से यहां गिरा लूँ और उंगली लगा के वहां पहुंचा दूंआ को बोलके इसे दूसरों के गळों में अपने बी पेड़ पौदे तो एंचिए 10-15 अब लोगों। कहां पहुंच जाते हो यार कैसे लोग यार तुम हाँ तो अपन लोग पाइप के आगे उंगली रख लेता है तो दूर तक जो है वो बहुचार पहुंच सकती है क्या ऐसे यहां पर भी कोई ना कोई चीज वेरी हुई है अच्छा एरिया कम हुआ तो कौन बढ़ेगा कौन से वहां पर क्या जब नल खोलते थे तो उसको तो सेम स्पीड में चलते रहने देते थे ना या उसकी स्पीड में भी बदलाव करते थे पानी उसी स्पीड से आ रहे है बस उंगली लगाई और दूर पहुंचा है बूल करते थे कि नहीं वही चीज यहां पर हुई तो क् देखके ऐसा लगता है और एक करेंट है करेंट पर तो कोई फरक ही नहीं पड़ता वी डी वन वी डी टू क्या होंगे बराबर होंगे तब तो अपने को हलगी है सब चीज़ याद ही नहीं रहती कि डिफ वेलोसिटी क्या होती तुम लोग शाया तब बूलोगे नहीं कि जाएंगे ऐसा तो नहीं लग रहा ना चल अचा देख वी डी टू क्या आ गई greater than वी डी वन अब सुनना आगे की कहानी देख एक चीज होती है मैंने अभी अभी कहा था कि आपस में नका कोलीजन होता है क्या हो रहा होता है क्या हो रहा होता है तो थो बिटा माल ने पहला क the mean free path, क्या बोलते हैं इस lambda को, mean free path, ऐसा बोल लो कि distance between two successive collisions, क्या नाम दे दिया, distance between two successive collisions, और दो collisions के होने के बीच में, जो एक time duration, time gap भी आता होगा, उस time duration को नाम दिया गया, tau, क्या नाम दिया गया, and this tau is known as the relaxation time, क्या नाम दिया गया इसे, relaxation time, this is tau, torque लिखते थे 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 ना tau, यह वोई वाला tau है, तो यह tau क्या था, relaxation time और lambda क्या था, mean free path, mean free path की definition क्या बोली अभी अभी हमने, distance between, successive collisions, और relaxation time क्या बता है, time between, two, successive collisions, बहुत अच्छे, सिर्फ terminology है, ऐसे याद रखना है, और कुछ भी नहीं, ठीक है, अब एक चीज़ सोच ज़रा, क्या असली में, अपने पास जो conductor है, उस conductor में जो अपने पास electron या positron जो भी चीज मौजूद है, क्या उसके उपर reality में force लगती है, electric field होने के कारण, उस force की value क्या होती है, क्यूई, उस force की value क्या होती है, क्यूई, देख अगर मैं यहाँ पर conductor बना रहा हूँ, यहाँ अगर मैं conductor बनाऊं, और conductor बना के तुझे बोलूँ के यहाँ पर जो अपना positron मौजूद था, इस positron के उपर, क्या electric field इस direction में आ गई थी, अरे जोड़ा हुआ है यह, मैं पूरा नहीं बना रहा है, क्या है यह, जोड़ा हुआ, तो positron के उपर क्या force इदर लगेगी, in the direction of electric field, बोल बताया था ना अभी अभी, क्या value होती है, इसकी QE, क्या value होती है, QE, होती है के नहीं, मैंने बोला है, इस पर force लगी, QE, any problem, पक्का, acceleration क्या होगा, QE by M, acceleration क्या होगा, अरे क्या लिखुआ, MA equals to QE, मतलब की A equals to QE by M, बोलो होगा के नहीं, यार अपनने तो velocity constant ली थी, अपनने तो velocity क्या ली थी, constant पर क्या असली में accelerate हो रहा होता है, असली में क्या हो रहा होता है, सोच पा रहा है इस बात को, पर यह क्या collision इत्ती जल्दी अल्दी करता है ना, कि बार बार अपनी energy क्या कर रहा होता है, zero, बार बार अपनी energy क्या कर रहा होता है, zero, due to very fast rate of collisions, ठीक है इसी लिए एक्सलैरेट होता है धच टक्कर मारी फिर वापस कतम फिर एक्सलैरेट हुआ टक्कर मारी रुक गया मतलब जैसे अपन लोग ऐसा बोलने कि सब आपस में चलो टक्करे मारना चालो कर दें है ना तो कुछ टक्कर अच्छी होगी कुछ टक्कर? बुरी होंगी? अब सारी टक्रें बुरी होती है, अच्छी कौन सी होती है? अच्छी टक्कर define कर, define अच्छी टक्कर. किस से? अच्छा, खेर थोड़ो मत समना, अच्छी टक्कर का मतलब E की value 1, है न? हम लोग ऐसी बात कर रहे थे, तो अपनलोग यहना मीन प्र अगर मैं तिरे को बोलू मीन पफ्री पाथ की जो वैल्यू है लेंडा अगर में ये लेंडा की और लेंडा से तरो एकषेटों सब्सक्राइब को को बोलूँ तो डिर्म पॉन ौट वेलॡ कि अच्छीं निक्माति ती स्कटें अच्छीं लेंड़री से समेंड़ कि왔े निकल गईगी इस लेंड़री में हम सकते हैं half into ये कितना हो गया एक इतना है QE by M and multiplied by tau square बोलो ठीक multiplied by कितना आ गया tau square अगर ये term मेरे पास में आ गई तो जरा ये बता Q की value क्या है क्या E Q की value कितनी है E हम लोगों ने यहाँ पर क्या लिख दिया छोटाई एनी प्रॉब्लम तो अपने थोड़ी देर के लिए फेड़ दे इसको हाँ तो हम लोगों ने क्या बोला half E by M times tau square एनी प्रॉब्लम सबको समझ आती है बात लेम्डा की value तुमारे पास है क्या यहाँ पर पुट कर दी जाए देखना कितनी आ रही है half E by M tau क्या this is VD square काड़ दिया ना एक tau एक tau से एक tau को काड़ दिया क्या VD की value हो गई half E by M times tau VD की value हमारे पास में मौझूद कुछ इस प्रकार से आती है ठीक है क्या चीज बेटा बै क्यू का मतलब क्या है चार्ज चार्ज किसका पॉजिट्रॉन का put कर दी value ठीक है अब अपना फॉर्मूला क्या था current का जल्दी से याद कर ले यहाँ जो निकाला क्या फॉर्मूला है जल्दी बोल i equals to any a vd इसके अंदर put करते हैं चलाजा अपना फॉर्मूला है i equals to n e a vd की value वहाँ से कितनी है half e e by m times tau any problem पक्का आगे की term बोल n e square a e tau by 2m any problem अभी तक जल्दी से बता दे है क्या अच्छा है जो एलेक्ट्रिक फील्द अप्लाइट थी इसकी वैल्यू बोल क्या वैल्यू है v is the velocity potential v is the potential क्या असलियत में potential difference है अरे इधर v इधर 0 तो v minus 0 बराबर v तो है तो in reality this is what potential difference यहाँ पर value डाल क्या आगे आपने पास में e की value put कर दे कितनी आ गई i equals to n e square a v tau upon 2 ml any problem पिटा e की value put की गई है कितनी v by l यह रहा यह रहा e electric field v by l क्या सब लोग देख पा रहें इसको अच्छा अब v को यहीं छोड़ा यह सारी चीज़ें इधर उचाल के ले गया देखना v equals to 2 ml upon क्या यह भी पूरा n e square a tau multiplied by i क्या सब लोग नजर देख पा रहें कुछ-कुछ ध्यान से देख यह क्या हुए this term is constant यह वाली टर्म क्या है कुछ देख तिरको दिख रहा होगा there is a relationship between potential difference and current नजर आया किस-किस में relation लिख है potential difference और क्या यह लिखा हुए v upon i equals to a constant ohms law कहां पहुंच गए ohms law तो अपने आज में क्या आगे है यहां से v equals to यह ऐसा लिख दूँ v upon i equals to constant और यही तुम्हारा कौन सा लोग होते है ohms law अरे नजर आ रहा है यही है भाई साहब ohms law यहां से निकल के आ रहा है वो v upon i equals to constant मतलब की ohms law ठीक है और इस ohms law में r की value क्या तुम्हें नजर आ गई क्या होती है यह लिखा r की value r equals to 2 ml upon n e square a tau this is your r जिसको प्यार से क्या बोलते है resistance क्या बोलते हो याद आगया ohms law सच्चाई यह है ohms law की सच्चाई यह है तो v upon i is a constant यह v upon r is a constant v upon i is a constant यह होता है ohms law please confuse कभी नहों अब होगे क्या confuse अब तो पता लग गया समझ पारे हो resistance के बारे में आप लोग जानता है इसकी unit क्या होती है ohms क्या होती है unit ohms है ना चलो इसके बारे में और detail में अगली class में ठीक है आप अपने को resistance कहीं उपर research करनी है सारी आगे अपनी circuit वर्किट साल हो जाएगी उसके अंदर आएगा मजा तो ठीक है चलो मिलते हैं